आज इंडस इंड का स्टॉक भी लगभग ढाई परसेंट ऊपर था, क्योंकि इंडस इंड के लिए एज ए बिजनेस एक गुड न्यूज आई है आरबीआई की तरफ से और उसका अफेक्ट हमें मार्केट में देखने को मिला है। यहाँ पे बेसिकली जो इंडस इंड के स्टॉक इन्वेस्टर हैं, जिन्होंने इन्वेस्ट करके रखा हुआ है IndusInd as a business stock के अंदर, उनके लिए तो अच्छी बात है। जो mutual fund इन्वेस्टर उनके लिए भी समवॉट ठीक बात कह सकते हैं, क्योंकि नया प्लेयर आएगा तो अच्छी ही चीज है। तो बात कुछ ऐसी है कि इसी साल कुछ महीने पहले हमें जानकारी मिलती है कि इंडस इंड प्लान कर रहा है इन्वेस्को के अंदर, इन्वेस्को mutual fund बिजनेस जो है इन्वेस्को का इंडियन mutual fund बिजनेस, उसके अंदर कुछ हिस्सेदारी खरीदने की। और इसके दो दिनों के अंदर अंदर न्यूज निकल के आ जाती है कि इंडस इंड इंटरनेशनल होल्डिंग्स लिमिटेड जो कंपनी है, आई I H L, जो कि I think Mauritius में रजिस्टर्ड ये कंपनी है, जो इंडिया में जो इंडस इंड Bank है उसकी पेरेंट कंपनी है वो, तो उस कंपनी ने इन्वेस्को इंडिया का जो mutual fund बिजनेस है उसके अंदर 60% हिस्सेदारी खरीद ली है। मतलब इन्वेस्को mutual fund के अंदर जो अब मेजॉरिटी स्टेक होल्डर है वो मेजॉरिटी, मेजॉरिटी जो मालिकाना हक है जिनके पास, वो इंडस इंड इंटरनेशनल होल्डिंग के पास हो गई। मतलब कि एक तरीके से समझो इंडस इंड Bank के पास हो गई। इसके बाद इंडस इंड Bank ने आरबीआई के पास अप्रूवल के लिए रिक्वेस्ट भेजा था एएमसी बिजनेस सेटअप करने के लिए, एसेट मैनेजमेंट कंपनी सेटअप करने के लिए, जो कि एक सब्सिडी बिजनेस की तरह होगा। यहाँ पे आरबीआई की तरफ से नाइनटीन्थ ऑफ अगस्त को आ, हरी झंडी दिखा दी गई है, इंडस इंड Bank को अप्रूवल दे दिया गया है एएमसी सेटअप करने के लिए। तो ऐसा नहीं है कि बस अब अप्रूवल मिल गया एएमसी सेटअप करने के लिए तो बस कल परसों या एक महीने में इंडस इंड एक नई स्कीम के साथ आ जाएगा मार्केट में, या इन्वेस्को के mutual fund का नाम <laughs> चेंज करके इंडस इंड mutual fund हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। अभी भी बहुत लंबा समय लगेगा इसके अंदर। कैसे लंबा समय लगा है कि अभी इनको आरबीआई से अप्रूवल मिला है एएमसी बिजनेस सेटअप करने के लिए। यहाँ पे काफी सारी कंपनीज हैं, जैसे कि एंजल वन जैसी कंपनी जो एएमसी सेटअप करके बैठी हुई है, जो फाइनल अप्रूवल का इंतजार कर रही है। तो अभी के टाइम पे दसों कंपनी है जो एएमसी बिजनेस सेटअप करके बैठी हुई है, सेबी से फाइनल अप्रूवल का वेट कर रही है, कुछ को फाइनल अप्रूवल मिल चुका है। तो अभी एएमसी बिजनेस सेटअप करने के पास इन के बाद ये सभी के पास जाएंगे, वहां से इनको इन प्रिंसिपल अप्रूवल मिलेगा mutual fund बिजनेस चलाने का। उसके बाद एक फाइनल अप्रूवल मिलेगा mutual fund बिजनेस चलाने के लिए। उसके बाद जाके ये mutual fund के बिजनेस के अंदर कुछ करेंगे। अभी सेटअप करने में ही मुझे लगता है कम से कम तो मिनिमम एक साल का टाइम तो मुझे लगता है लग जाएगा, जिसके बाद हमें इंडसइंड की कोई स्कीम मार्केट में आती हुई दिखेगी। या तो नई स्कीम लॉन्च होगी, नई स्कीम भी लॉन्च होगी, और या तो पहले से जो इन्वेस्को है वहां पे थोड़ा सा नाम चेंज जरूर हमें, मुझे लगता है जब इनका सब कुछ अप्रूवल हो जाएगा तो नाम चेंज हमें जरूर देखने को मिलेगा। अब इन्वेस्को के साथ ही इंडसइंड लगा ले या इन्वेस्को को हटा के इंडसइंड लगा ले, क्योंकि मेजोरिटी स्टेक अब इंडसइंड के पास है और नई स्कीम तो ये लोग लॉन्च करेंगे ही करेंगे। तो ये सारा प्रोसेस क्लियर होते होते मुझे लगता है मिनिमम भी तो एक साल से ज्यादा का टाइम लग जाएगा, क्योंकि कब से हम सुनते आ रहे हैं कि जियो की mutual fund आएगी, एंजल वन की mutual fund आएगी, पचास तरह, मतलब एक मैंने पूरा वीडियो बनाया था उसमें आपको डिस्क्राइब करके बताया कि दस से ज्यादा mutual fund कंपनी आने वाली है। जीरोधा वाले, बजाज फिनांस वाले कब से लगे पड़े थे, तो अब कुछ समय जाके पहले इनको अप्रूवल मिला और इनकी स्कीम्स लॉन्च होना शुरू हुई है। तो इसलिए ये एक लंबा प्रोसेस जरूर हो जाता है। अब देखना ये है कि मार्केट में आके ये कैसा कर सकते हैं। उम्मीदें हैं कि रिटर्न्स अगर अच्छा ये नहीं बना के देते हैं फिर भी ओवरऑल इनको बहुत जबरदस्त फायदा और बहुत तगड़े तरीके से ये एमसी को फायदा जरूर होगा और इंडसइंड के बिजनेस को फायदा जरूर होगा। क्यों होगा? क्योंकि अभी के टाइम पे अगर बात करें, पिछला जो रिपोर्टेड फाइनेंशियल ईयर था वहां पे सिर्फ 50 करोड़ रुपए इन्होंने as a broker mutual fund में कमाए थे, लेकिन जब अपनी एएमसी होगी तो ये जो नंबर्स है वो 50 से 500 करोड़ के तक भी पहुंच सकते हैं। जैसे कि आईसीआईसीआई या एक्सिस, ये सब पाँच पाँच सौ करोड़ रुपए सिर्फ ब्रोकरेज से कमाते हैं, सिर्फ mutual fund बेच के पाँच पाँच सौ करोड़ रुपए कमाते हैं। तो ये चीज है, तो रेवेन्यू में जंप आएगा, प्रॉफिट्स में जंप आएगा। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो जैसे इन्वेस्को के पास सब कुछ बनाया बनाया बना बनाया है mutual funds को लेके, और इंडसइंड के पास है सब कुछ बना बनाया बैंकिंग को लेके। तो इतना बड़ा जो बैंकिंग का नेटवर्क है इंडसइंड का, टॉप फाइव की बात करते हैं तो इंडसइंड पहुंच जाती है वहां तक कभी-कभी। तो इंडसइंड का जो इतना बड़ा बनाया बनाया नेटवर्क है, डेफिनेटली उनका फायदा मिलेगा जो इन्वेस्को है उसको, या फिर जो mutual fund का बिजनेस होगा उसको, और जो इन्वेस्को का जो सारा डेटा है, मतलब दोनों को एक दूसरे के डेटा का फायदा मिलेगा और दोनों उसका यूज करेंगे। जैसे कि हम देखते हैं कि कई सारे एएमसीज हैं जो अच्छा नहीं कर रहे होते, लेकिन उन्होंने पुरानी एएमसीज है तो डिस्ट्रीब्यूटर नेटवर्क इतना स्ट्रांग बना रखा है कि इनफ्लो फिर भी बहुत ज्यादा आ जाता है। या फिर अगर कुछ बैंकिंग वाली अगर एएमसी हम देखते हैं जिनका बैंक्स भी है, Bank प्रमोटर है वहां पे, तो उन एएमसीज के अंदर अगर रिटर्न्स अच्छे नहीं भी बनते फिर भी उनका बैंकिंग नेटवर्क इतना तगड़ा है कि उनके पास इनफ्लो आता है। तो mutual fund में कुछ कंपनीज ऐसी हैं जैसे पराग पारिख हो गई, क्वांट हो गई, तो कुछ कंपनी ऐसी है जो अपने परफॉर्मेंस के बेसिस पे इनफ्लो लेती है, लेकिन ज्यादातर mutual fund कंपनी ऐसी है जिनके या तो वो पुरानी है तो डिस्ट्रीब्यूटर नेटवर्क तगड़ा बना के रखी हुई है, या फिर प्रमोटर ग्रुप में कोई बैंकिंग कंपनी है जिनका पहले से नेटवर्क तगड़ा बना हुआ है, तो उस बेसिस पे लोग भरोसा करके उन पे पैसा डालते रहते हैं।
तो ये दो चीजें हैं और मुझे लगता है दूसरे वाले का ज्यादा फायदा इंडसइंड को मिलेगा। बाकी आप अपनी राय इसके बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर देना।